बताती हूँ तुम्हें मौमिनों मैं इस हिकायत में वो का नारत है सबसे पहले जो जाएगी जन्नत में थे घर में एक दिन बैठे हुए सुल्तान बहरो बर ना जाने क्या ख्याल आया के बोली बिंते पैगंबर ए मैं भूबे खुदा ये अर्ज मेरी पेशे खिदमत है जो सबसे पहले जन्नत जाएगी वो कौन औरत है ये सुनकर मुझकुरा ये मुझक तो फाइर शाद फरमाया मेरी बेटी ये सच है सबसे अफ़ल है तेरा रुत्वा जो सबसे पहले जन्नत जाएगी एक ऐसी हस्ती है पुने का औरत ये ही के एक लपड़हार एकी बीवी है ये ही नजदी कि उसका घर है तुम उसके घर जाओ तुम उसे मिलके खुश होगी किसी दिन उससे मिलाओ कि सुनके हो गई बेचेन आखिर बिंते पैघंबर दादा जहरा ने दी एक तिन लपड़हार के घर जाकर तो ये आवाज आई कौन हो क्या नाम है बीवी किसे मिलने तुम आई हो यहा क्या काम है बीवी कहां जेराने मैं बिंते मुहम्मद हूँ इजाज़त दो मैं तुम से मिलने की मुश्ताग बेहद हूँ इजाज़त दो ये सुनकर बोली वो औरत के मैं मजबूर हूँ बीवी तुम्हारा नाम उसकर आँखो पे लेकिन ऐ नविजादी बिना शाहर की मर्जी मैं इजाज़त दे नहीं सकती मुझे है शर्यकडर तुम को घर में ले नहीं सकती मुझे भी आर्ज है मैं मिलू बिन्ते पेगंबर से कला ना थूँ मैं ले लूँगी इजाज़त अपने शहर से वा जब दूसरा दिन फात्मा जहरान जब सोचा चले मिलने मुस औरत से हसन को साथ में रखा ददा दी जाके घर पर भी भी मैं फिर मिलने आई हूँ मैं अपने लखते दिल प्यारे हसन को साथ लाई हूँ लकड हारे की औरत सुनके ये बोली नभी जादी तुम्हारे वास्ते लिए इजाज़त में ने शहर की हसन को कैसे घर में लू ये मुझसे हो नहीं सकता के शोहर को मैं धोका दू ये मुझसे हो नहीं सकता हुआ जब तीसी रा दिन दोनों बेटे साथ में लेकर कई मिलने मगर मायूस लाटी बिलते पैगंबर कई जब चोथे दिन मिलने ना भी जादी उस औरत से उस आउरत ने उन्हे ला कर बिठाया घर में इस जज़त से काब तो इज़त मिल गई है मुझे को शोहर से के आसकता है हर कोई रसुल आलाहा के घर से के आसकता है हर कोई रसुल अलाहा के घर से बहुत बाते हुई आपस में फिर खुश हो गई जहरा बना ये इसके शोहर इस पदर आउरत को यू पाया हुआ मालूम ये भी एक पाओं पर खड़े होकर कुराने बात तु सर पर रख के करती है दुआ अक्सर रहे मैं फूज या रब मेरा शोहर हर मुसिबस से रहे खुश तु भी और शोहर भी मेरा मेरी ख़द मस्ते पसंदाया ये अंदाजे वफा इस नेक औरत का घड़ी बार बैटकर फिर लोट आई फातुमा जहरा ये जो गुजरा सुनाया मुस्तफा को अपने घर आकर सुना सब आ गया फिर बोले यूँ अल्लाहा के दिल बर तुम अपने उर्ट पर जब बैठ कर जन्नत में जाओगी उसे तुम उर्ट की रस्ती को थामे आगे पाओगी ये मतलब है के वो जाएगी तुम से पहले जन्नत में कुजारी उपने अपनी जिन्देग शाहर की खदमत में जिस ओरत ने तिल ने उम्र बर शाहर की खदमत की वो ओरत गर हकीकत होती है हकदार जन्नत की वो ओरत गर हकीकत होती है हकदार जन्नत की